अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर इस वीडियो को आप पूरा देखिए। क्या आपके जीवन में पैसे की तंगी बनी हुई है? क्या आप भी आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं? मित्रों, बहुत सारे काम पैसे की कमी के चलते हमारे जीवन में नहीं हो पाते। हर आदमी की इच्छा होती है कि अगर उसे कोई ज़रूरी काम करना पड़ जाए तो उसको किसी दूसरे व्यक्ति का मुंह ना देखना पड़े, कम से कम उसके पास इतने पैसे तो हों कि वह अपनी ज़रूरतें पूरा कर सके। मित्रों, मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज अपने youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सभी अपने परिवार के साथ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। माँ बगलामुखी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, ऐसी मैं माँ बगलामुखी से कामना करता हूं। मित्रों, इस एपिसोड में आज मैं आपको कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय आपको बताऊंगा जिन उपायों को करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपकी आर्थिक तंगी पूर्णतः दूर कर देगी तथा आपके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होगी और आपको अपनी आवश्यकता के अनुसार कोई भी काम करने से पूर्व सोचना ही नहीं पड़ेगा। ज़रूरत पड़ने पर आपको किसी का मुंह नहीं देखना पड़ेगा। आपको इसके लिए बहुत अधिक कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस केवल आपको इन बातों का ध्यान रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रख लेते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। मित्रों, आपको हमारी इस वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप सही से समझ पाएंगे और सही तरीके से आप इन उपायों को कर पाएंगे, क्योंकि जल्दबाजी में कई बार आप गलती कर देते हैं और गलती करने से आपको उस उपाय का पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। इसलिए मैं विनती करता हूं आपसे कि चैनल पर बने रहिए तथा वीडियो को आप पूरा देखिए। इन उपायों के द्वारा आपकी जन्म जन्मांतर की दरिद्रता और गरीबी पूर्णतः नष्ट हो जाएगी। मित्रों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि आज के समय में लक्ष्मी के बिना जीना असंभव है। यह जितनी भी सृष्टि में चीज़ें हैं हमारे सुख साधनों के लिए, या लक्ष्मी को ही आप लगा लो, यह समय सब हमें ईश्वर ने दी है। माँ लक्ष्मी की उत्पत्ति जैसा कि आप सभी लोगों को पता है समुद्र से हुई है। समुद्र मंथन मंथन के समय माँ लक्ष्मी की उत्पत्ति हुई है। माँ का जिस घर में वास होगा उसके जीवन में भौतिक सुखों की कभी कमी नहीं होगी। मनुष्य को जो भोग विलास की जो वस्तुएं हैं वह भी हमें सब ईश्वर से प्राप्त होती है। धन का उपयोग अगर अच्छे कार्यों में किया जाए तो इससे सद्बुद्धि आती है, घर परिवार में सद्भावना की स्थिति बनी रहती है तथा हमारे जीवन में शुभ कार्य निरंतर होते रहते हैं। अगर धन का उपयोग बुरे कार्यों में अगर होता है तो आपके जीवन में चोरी, हिंसा, झूठ, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार और अविश्वास, जुआ और शराब की स्थितियाँ जैसी बुराइयाँ आपके जीवन में आ सकती हैं। इन बुराइयों से आपको बचना चाहिए। और विशेष बात वह क्या है जिसका आप पालन करके अपने जीवन में धन की कमी को दूर कर सकते हैं, अपनी आर्थिक स्थिति को आप ठीक कर सकते हैं तथा माँ लक्ष्मी की कृपा आप पूर्ण रूप से पा सकते हैं। तो सब सर्वप्रथम जो बात है कि मंगलवार के दिन आपको किसी को भी कर्ज नहीं लेना चाहिए। आप इस बात का विशेष ध्यान रखें, अपनी ज़रूरत के अनुसार हम सभी अपने जानकार लोगों से या किसी बैंक इत्यादि से हम कर्ज के लिए आवेदन करते हैं या उधार पैसे मांग लेते हैं, तो विशेष ध्यान इस बात का आप रखें कि मंगलवार के दिन कर्ज नहीं लेना है, क्योंकि अगर आपने मंगलवार के दिन अगर कर्ज ले लिया तो यह आपके जीवन का सबसे बड़ा मर्ज बन जाएगा, क्योंकि मंगलवार को लिया हुआ कर्ज आसानी से नहीं उतर पाता, यह बोझ बढ़ता चला जाता है। तो विशेष इस बात का ध्यान रखें कि कर्ज कभी भी आपको मंगलवार को नहीं लेना है। दूसरा बात, किस बात का आपको ध्यान रखना है कि बुधवार के दिन आपको कभी भी किसी को कर्ज नहीं देना है। अगर आप बुधवार के दिन किसी को कर्ज दे देते हैं या पैसे दे देते हैं तो इसके पैसे के आने में संदेह बना होता है, क्योंकि जैसे परंपरा के अनुसार आप सभी को पता होगा कि बुधवार के दिन बुधवार के दिन बेटियों को ससुराल नहीं भेजते, क्योंकि इस दिन गई हुई चीज वापसी आने में संदेह बना होता है तथा उसके आने के चांस सौ में एक परसेंट ही रह जाते हैं। तो इस दिन किसी को पैसे देने से आप विशेष तौर पर बचें। इस दिन हमें सफ़ेद वस्तुओं का दान करना चाहिए, हरी वस्तुओं का दान करना चाहिए। जो इस दिन इन चीज़ों का दान करता है उसके धनकोष की वृद्धि होती है, उसके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। तीसरा उपाय, एकादशी और अमावस्या के दिन कभी भी आप धन का निरादर ना करें। झाड़ू को वैसे भी पैर नहीं लगाना चाहिए, विशेष तौर पर झाड़ू को पैर नहीं लगाना चाहिए, परंतु आप इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इस दिन आप धन का निरादर ना करें, क्योंकि अगर आप धन का निरादर कर देते हैं, एकादशी और अमावस्या तिथि भगवान विष्णु की विशेष तिथियों में से एक है और माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु की पत्नी है। अगर आप इस दिन धन का निरादर कर देते हैं, आपके जीवन में कभी दरिद्रता समाप्त नहीं होगी, आप हमेशा आर्थिक तंगी में जियोगे, आपके जीवन की गरीबी कभी दूर नहीं हो सकती। इस दिन विशेष रूप से आपको क्या करना चाहिए जिसके करने से आपके जीवन में गरीबी ना आए, धन की कभी कोई कमी ना हो तथा माँ लक्ष्मी हमेशा आप पर प्रसन्न रहे। तो इस दिन विशेष तौर पर आपको भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए, तुलसी की पूजा करनी चाहिए। इस दिन अगर आप भगवान विष्णु की पूजा कर लेते हैं तो आपके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होगी और माँ लक्ष्मी सदा आपसे प्रसन्न रहेगी। चौथी बात कि किस बात का आप ध्यान रखें और क्या आपको उपाय करना चाहिए। आपको अब किसी भी शुभ मुहूर्त में दक्षिणवर्ती शंख को घर में रख लेना चाहिए। अगर आप इसको घर के मंदिर में रख लेते हैं, इससे आपके जीवन में धन की वृद्धि होगी, माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी तथा आपके जीवन में जो दरिद्रता बनी हुई है पूर्णतः वह नष्ट हो जाएगी। एक और बात मैं आपको बता देता हूं, जो मनुष्य नित्य प्रतिदिन स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके दुर्गा सप्तशती का नित्य पाठ करता है, उसके जीवन में कभी भी दरिद्रता का वास नहीं होता। जन्म जन्मांतर की गरीबी उसकी नष्ट हो जाती है। आप एक वर्ष तक लगातार दिन प्रतिदिन दुर्गा सप्तशती का पाठ करके आप देखिए, आपको एक चमत्कारी प्रभाव आपके जीवन में देखने को मिलेगा। मित्रों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे YouTube channel Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को आप सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन ऑन रखें तथा कमेंट में जय माँ बगलामुखी लिखकर हमारा प्रोत्साहन बढ़ाएं, ताकि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी हम आप, आप लोगों को पुनः उपलब्ध करा सकें। इसी मनोकामना के साथ जय माँ बगलामुखी, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय।